नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maha IndraJal में। दोस्तों, त्योहारों का पर्व चल रहा है। अभी माता के नवरात्रि गए हैं, उसके बाद दशहरा जा चुका है। परसों जो माता और बहनों का त्योहार है करवा चौथ, वो मनाया जाएगा और उसके बाद बहुत जल्दी पाँच तारीख को, पाँच नवंबर को दोस्तों dhanteras का पावन पर्व आ रहा है। दोस्तों, dhanteras के दिन लोग अनेक प्रकार की वस्तुएं खरीदते हैं। दोस्तों, इस दिन आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि यदि आप गलती करेंगे, चूक करेंगे तो माता लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है। तो दोस्तों, क्या बातें हैं, क्या किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आइए इस वीडियो में जान लेते हैं। दोस्तों, इस दिन आपको सबसे पहले तो ध्यान रखें, आपको कुछ ना कुछ धातु जरूर खरीदते हैं, चाहे आप सोना खरीदें, चाहे आप चांदी खरीदें और चाहे आप बर्तन खरीदें। बर्तन में आप पीतल के बर्तन आप अवश्य खरीदें। पीतल के बाद आप स्टील या किसी अन्य धातु के बर्तन खरीद सकते हैं, एल्युमिनियम ना खरीदें, इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, इस दिन धातु खरीदने से माना जाता है कि जो लक्ष्मी माता है उनकी कृपा आपके ऊपर बढ़ती है। और दोस्तों, पुराने समय से ही चांदी और सोने के जो आभूषण हैं और जो बर्तन हैं उनको खरीदना शुभ माना जाता रहा है dhanteras वाले दिन। दोस्तों, dhanteras वाले दिन आप गणेश जी की और लक्ष्मी जी की प्रतिमा जो है, यानी उनकी जो मूर्ति है, वो आप अवश्य लेकर आएं। और जो मूर्ति लेकर आएंगे आप लक्ष्मी जी की और गणेश जी की, इस मूर्ति को ही आपको दीपावली वाले दिन जब आप पूजा करेंगे तो आपको पूजा में आपको इस मूर्ति को आपको रखना है। दोस्तों, इससे माना जाता है कि इससे पूरे साल आपके घर में अन्न और धन की कमी नहीं रहेगी और ये देवी देवता आपके घर में धन और बुद्धि को बढ़ाने वाले हैं। लक्ष्मी माता धन की देवी है और गणेश जी बुद्धि के देवता माने जाते हैं। दोस्तों, स्फटिक का श्रीयंत्र आप इस दिन लेकर आए। यदि आपके घर में श्रीयंत्र नहीं है, यदि श्रीयंत्र ताम्रपत्र पर है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, आप उसको जरूर पूजा में रखिएगा। लेकिन यदि स्फटिक का श्रीयंत्र आपके घर में नहीं है तो आप स्फटिक का श्रीयंत्र इस dhanteras वाले दिन आप जरूर लेकर आए और उसको आप पूजा में रखें। dhanteras वाले दिन जब आप पूजा करेंगे और जब पूजा हो जाए तो अगले दिन आप इसको एक केसरी रंग का जो कपड़ा होता है, जैसे झंडे का रंग होता है केसरी, केसरी रंग के झंडे में लपेट दें और अपनी तिजोरी में रखते हैं। तो दोस्तों, इससे आपकी जो तिजोरी है कभी भी खाली नहीं रहेगी और जो कर्जे आपके ऊपर हैं आपको कर्जों से मुक्ति मिलेगी। दोस्तों, इस दिन आपको झाड़ू जरूर लेकर आनी है। जो झाड़ू होती है वो देवी लक्ष्मी का रूप मानी जाती है। तो इस दिन यदि आप नई झाड़ू लेकर आएंगे तो आपके घर से जो नकारात्मक ऊर्जा है वो बाहर चली जाती है और जो लक्ष्मी है वो घर में प्रवेश करती है। पुरानी झाड़ू जो है उसे आप इस दिन दक्षिण पश्चिम में छुपा दें कहीं पर भी, और जो नई झाड़ू लेकर आएंगे वहां पर आपको रात के समय दीवा जरूर जलाना है। जो दीप होता है वो आपको जरूर जलाना है।
दोस्तों, कोड़ियाँ, पीली कोड़ियाँ जो होती हैं, जिन्हें सिप्पी भी बोल देते हैं आम भाषा में, वो इस दिन लाना अत्यंत शुभ होता है। dhanteras के दिन आप सीपियाँ जो हैं, यानी कोड़ियाँ जो हैं, वो आप ज़रूर खरीदें। कोड़ियाँ, पीली कोड़ियाँ जो होती है वो खरीदनी है, बहुत ही सस्ती होती हैं दोस्तों, पाँच रुपए की या दस रुपए की एक के हिसाब से मिल जाती हैं। तो जो पूजा शॉप होती है वहाँ से आप जरूर ले आइए। दोस्तों, जिस घर में भी कोड़ियाँ रहती हैं वहाँ धन का अभाव कभी नहीं रहता है, तो जरूर लेकर आइए। और जब लक्ष्मी की पूजा कर लें तो लाल कपड़े में बांधकर आप तिजोरी में रखें। यदि आप श्री यंत्र नहीं लाए हैं तो आप कोड़िया ला सकते हैं। जरूरी नहीं है कि श्री यंत्र आपको लाना ही लाना है। अगर श्री यंत्र नहीं मिलता है तो आप कोड़िया भी ला सकते हैं। तो आप पीले कोड़िया ले आइए, श्री यंत्र से सस्ती भी होती हैं और ये भी लक्ष्मी माता को आकर्षित करती हैं। तो आप ये लाइए और तिजोरी में आप इनको रख सकते हैं। दोस्तों, इस दिन आपको नमक जरूर लेकर आना है। आप नमक लाएं और नमक का इस्तेमाल आप करें इस दिन। और खासकर आप एक काम करें, dhanteras वाले दिन से लेकर भैया दूज के दिन तक जो चार पांच दिन का समय होता है, पानी में जो पोछा लगाने वाला पानी होता है उसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। जो नमक आप लेकर आए हैं dhanteras वाले दिन, वो नमक आप डाल दें और उस नमक के पानी से ही आप पूरे घर में पोछा लगाइए। इससे आपके घर की जो नकारात्मकता है, नेगेटिव एनर्जी है, वो घर से बाहर जाती है और आपके घर में सुख शांति आती है, दरिद्रता खत्म होती है। दरिद्रता खत्म करने के लिए ये बहुत ही अच्छा उपाय माना जाता है। तो dhanteras वाले दिन से लेकर भैया दूज के दिन तक पांच दिन आप इस उपाय को करिए। दोस्तों, धनिया जो है बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है, माता लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय है और यह धन का प्रतीक माना गया है। तो dhanteras वाले दिन आपको धनिया जरूर लेकर आना है। जो साबुत धनिया होता है वो, उसकी बात कर रहे हैं हम। एक हरा धनिया होता है, एक साबुत धनिया होता है, जो धनिया के बीज होते हैं ब्राउन कलर के। तो आपको धनिया, साबुत धनिया लेकर आना है और आप धनिया को भी पूजा में रखें। पूजा की जो थाली है उसमें थोड़ा सा धनिया भी रखें और पूजा करने के बाद आप अगले दिन प्रातःकाल, क्योंकि रात के समय तो माता की पूजा होगी, अगले दिन प्रातःकाल जो ये धनिया था इसको आप अपने आंगन में बिखेर दीजिए कच्ची मिट्टी में, या अगर कच्ची मिट्टी नहीं है तो गमले में आप इसको डाल दीजिए और ऊपर से थोड़ा पानी डाल दीजिए। दोस्तों, जितना ज़्यादा धनिया निकलेगा उतना ज़्यादा लक्ष्मी माता की कृपा आपके घर में होगी। दोस्तों, जो कुबेर सिक्का होता है, कुबेर जी का जो सिक्का होता है या उनकी जो मूर्ति होती है, इस दिन यानी dhanteras वाले दिन लाना बहुत ज्यादा शुभ होता है। यदि कुबेर जी की मूर्ति ना मिले तो उनकी कोई छोटी तस्वीर होगी वो ले आए। यदि कुबेर जी की कोई फोटो भी ना मिले तो कुबेर यंत्र आप इस दिन ला सकते हैं। कुबेर यंत्र अवश्य लाएं और आप पूजा में आप अवश्य रखें। तो दोस्तों, ये प्रयोग आप जरूर करें। दोस्तों, इस दिन यानी dhanteras वाले दिन शंख और रुद्राक्ष लाना, लाना अत्यंत शुभ माना जाता है। तो शंख कौन सा लाए? शंख आपको लाना है दक्षिणावर्ती। दक्षिणावर्ती शंख लाना यह बजता नहीं है, यह पूजा में रखा जाता है। बजाने वाले शंख दूसरे होते हैं।
और जो रुद्राक्ष है वो आपको लाना है सात मुखी। इस दिन सात मुखी रुद्राक्ष लाने का ही महत्व है। तो दक्षिणावर्ती शंख मिल जाए वो ले आए, सात मुखी रुद्राक्ष मिल जाए वो ले आए और घर में लाकर पूजा में रखें और पूजा करने के बाद इन्हें आप अपने घर में तिजोरी में आप इनको रख सकते हैं। दोस्तों, इससे आपके घर के सभी कष्ट दूर होते हैं, कर्जा जो आपके सिर पर चढ़ रहा है वो खत्म होगा और आपके जीवन में धन धान्य आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, जितने भी हमने आपको वस्तुएँ बताई हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप सारी वस्तु लेकर आए, इनमें से जितनी भी वस्तुएँ आपको मिल जाएँ, एक वस्तु मिल जाए, दो वस्तु मिल जाए, वो आप ले आए और उनको लाकर आप अपने घर में जो उचित स्थान है वहाँ पर आप उनको रख लें। दोस्तों, कुछ उपाय बता रहे हैं आपको जो आपको dhanteras वाले दिन करने चाहिए। दोस्तों, माना जाता है कि इस दिन जो देवताओं के जो कुबेर अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष हैं, यानी कुबेर जी हैं, देवताओं के कोषाध्यक्ष, यदि आप उनकी पूजा करते हैं और उनकी कृपा प्राप्त कर लेते हैं तो जीवन भर आपको अन्न धन की कमी नहीं रहती है। तो दोस्तों, कुछ छोटे छोटे उपाय हैं, ये आपको उपाय ज़रूर करने चाहिए। दोस्तों, dhanteras वाले दिन आपको जो धन्वंतरी भगवान है, इनकी पूजा भी अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि धन्वंतरी भगवान जो हैं, वो कुबेर जी का ही रूप माने जाते हैं। तो धन्वंतरी भगवान की फ़ोटो भी आप ज़रूर रखें पूजा में और उनकी पूजा भी आप दीपावली वाले दिन अवश्य ही करें, इस बात को भूलें मत। दोस्तों, जो आप नई झाड़ू लाए हैं या सुपड़ा खरीद कर लाए हैं, उसको भी आप पूजा स्थल पर तो ना रखें, लेकिन थोड़ा दूर आप रखें और आपको उसको भी पूजा करनी है, उसके बाद ही आप उसको प्रयोग करना शुरू करें। शाम के समय आप अपने घर के बाहर तो दीपक जलाएँगे ही, आपका जो प्रतिष्ठान है, आपकी जो दुकान है, वहाँ पर भी आप दीपक ज़रूर लाएँगे, जलाएँगे। दोस्तों, माता लक्ष्मी को आज के दिन यानी dhanteras वाले दिन आप गुलाब के पुष्पों की माला अवश्य पहनाएँ और उन्हें सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएँ, यानी जो सफ़ेद रसगुल्ले होते हैं या बर्फ़ी होती है, उसका आपको भोग लगाना है। दोस्तों, आप बर्तन तो खरीदेंगे इस दिन, लेकिन आप एक काम करें, एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं आपको। यदि ये उपाय कर लेते हैं तो आप निश्चित रूप से आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आ सकता है। दोस्तों, यदि आपके घर के आसपास थोड़ा दूर, आठ दस किलोमीटर दूर, पंद्रह किलोमीटर दूर गाँव हो, विलेज जिसे बोलते हैं इंग्लिश में विलेज, गाँव, तो वहाँ पर जो खेत में जो मिट्टी होती है, जिसमें अभी ट्रैक्टर चला हो या हल चला हो, यानी जो जुती हुई मिट्टी होती है, जब किसान खेत को जोत देता है तो जोतने के बाद जो मिट्टी होती है, आप वो मिट्टी थोड़ी सी उठा कर ले आइए। एक अपने साथ पॉलिथीन ले जाइए और उठा कर ले आइए और उस मिट्टी में थोड़ा सा दूध डाल दीजिए घर पर लाकर। उसके बाद एक सेमर होता है पेड़, सेमर सेमर की जो शाखा होती है, ये सेमर आपको कहाँ से मिलेगा? यदि आपको पहचान है तो आप आसपास के जंगलों से ला सकते हैं, वरना पंसारी से आपको मिल जाएगा। आप सेमर की जो शाखा है वो पहले आप लाकर रख लें और उसमें डालकर, मिट्टी में डालकर, मिट्टी में आपको थोड़ा सा दूध डालना है जुती हुई मिट्टी का थोड़ा सा ज़रूर डालना है और जो सेमर होता है, सेमर की जो शाखा होती है वो आपको डाल देनी है और अपने शरीर में आपको तीन बार फेंकना है, तीन बार आपको छिड़कना है, जैसे भभूति छिड़कते हैं। तो ये दोस्तों लक्ष्मी माता को आकर्षित करने के लिए बहुत ही अचूक टोटका माना जाता है। यदि इस दिन dhanteras वाले दिन आप इस टोटके को करते हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों ये प्रयोग आप ज़रूर करें। अब दोस्तों आपको एक ऐसा प्रयोग बता रहे हैं जो कि अचूक है और देवताओं के जो कोषाध्यक्ष हैं कुबेर जी, उनको प्रसन्न करने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दोस्तों इस दिन dhanteras के दिन जब आप पूजा कर लेंगे तो पूजा करने के पश्चात आप माता लक्ष्मी की पूजा करें, कुबेर जी की पूजा करें, धन्वंतरी भगवान जी की पूजा करें, गणेश जी की पूजा करें, सभी देवी देवताओं की जो फ़ोटो है, प्रतिमा है, वो पूजा की चौकी पर होगी। आप जब दीप जलाएँ तो तेरह दीप आपको जो कुबेर जी हैं उनके आगे आपको अलग से जलाने हैं। यानी एक दीप जो है वो मतलब माता लक्ष्मी के आगे रहेगा और जो तेरह दीप हैं, तेरह दिए हैं, वो आपको धन्वंतरी भगवान के नाम के, आपको धन्वंतरी भगवान के आगे ही आपको रखने हैं। और धन्वंतरी भगवान के आगे इन दियों को रखने के बाद आपको जो मंत्र बताया जा रहा है, इस मंत्र को आपको जाप करना है। मंत्र क्या है? मंत्र है, मंत्र डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, आप वहाँ से इसको नोट कर लीजिएगा। मंत्र है, यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्य अधिपतये धन धान्य समृद्धि में देही दाप्य स्वाहा। ये मंत्र है कुबेर जी का। इस मंत्र को आपको कम से कम एक माला यानी 108 बार आपको जाप करना है और उसके बाद आप चमत्कार खुद देखेंगे। जो कुबेर जी हैं वो आप पर कृपा करेंगे और आपको धन धान्य से परिपूर्ण कर देंगे। तो दोस्तों कई प्रकार के उपाय हैं, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण उपाय थे वो हमने आपको इस वीडियो में बता दिए हैं। दोस्तों जब पूजा करें आप लक्ष्मी माता की, कुबेर जी की, तो उसमें आप चंदन, धूप, दीप, नैवेद्य इत्यादि सब कुछ रखें आप, उसके पश्चात ही आप पूजा करें। तो दोस्तों यदि आप ये सब उपाय कर लेते हैं और कुबेर जी के आगे आप इस दिन तेरह दीप आप प्रज्वलित करते हैं और उनका जो मंत्र जो हमने बताया है उसकी 108 बार जाप कर लेते हैं, तो दोस्तों निश्चित रूप से कुबेर जी आप पर प्रसन्न होंगे और अपनी कृपया आपके ऊपर बरसाएँगे। तो दोस्तों छोटे छोटे उपाय थे, ये आप ज़रूर करें। जो भी बातें बताई गई हैं इनको आप ज़रूर फॉलो करें। निश्चित रूप से आपके जीवन में धन धान्य की कमी कभी भी नहीं रहेगी और जो कर्जे हैं वो दूर हो जाएँगे, आपकी सभी परेशानियाँ अवश्य खत्म होंगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप हमारा चैनल Maha IndraJal सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों हमारी वीडियोस को आप अधिक से अधिक लाइक करें और शेयर करें। जय माता दी।